नाम है मेरा खटर सरकार मेरी खटारा इवीब का और बना जो टूंड बेखवादूआ थारा इनकी पार्टी का सबसे बड़ा जुम्लेगा उनकी उनके माहोल का यहीं ही पता जब रात आज बजे लाईवा के बोल देंगे मेत्रों अगर अमीर होना है मकान ही बेच दो आप लोगों के सामने दो कोई नूरी खट्डे हो गए है जो एक बाबा साथ का दिवाना है तो दूसरा छोटू राम का अब सभी को बता देता हूं भाजबा टिकेट बाट रही थी आप उसमें काना भूशी चल रही थी साथ आम तो चाहे वाले के नाम से आपका परचार कर रहे थे चाहे को तो कैटली में चंदर सेखर डाल ले गया आप सभी साथियों को राज लित्ती की आज वोकड़ भी सच्चाई बताना चाहता हूं जो सायद ही कोई बता पाएगा एक बात नोट कर लेना ये जो अब चुनाओं है राजिस्थान का अगर इस चुनाओं में आप लोगोंने अपनी एकता नहीं दिखाई जिन्दगी में कभी दोवारा से इंदूस्तान के अंदर चुनाओं नहीं होगा जो बिजेपी सरकार बासपार सरकार जिसको आप लोग ये स्वक्षते हो कि अगर यहां बासपार आएगी आपका विकास करेगी वो एक सक्कर साथे अर्याना लगाया ना हमारा सियम है खटर साथ जो रियलियों में कहता है नाम है मेरा खटर सरकार मेरी खटारा इब इब का और बना जो डूंड बेक वादुआ था रहा है और इनकी पार्टी का सबसे बड़ा जुम्ले बास उनकी उनके माहोल का यहीं पता कब रात आज बजे लाईवा के बोल देंगे मेत्रों अगर अमीर होना है मकान ही बेच दो कब तक आप लोगी जुठे ड़कोसलों में फशे रहोगे याद करो वो दिन जिस वर्ट हम गुलाम थे उस गुलामी के वड़ किसान का दलित का सोसन होता था हमारी बेंग बेक्टियों को हमारी आखों के सामने पिटा जाता था उचला जाता था आज भी इस वक्त आपकी इस कॉंग्रेस राज के सरकार में अभी अभी एक वीडियो वाइरल हुई थी आप सबने देखी होगी हमारी बेंग बेक्टियों के साथ वही आलात आज किये चालते हैं आप लोगोंने चीज शीख लेनी चाहिए एक बार यां सरकार कोंग्रेस बनाती है एक बार बीजेपी दोनों एक इथारी के सटे बटे हैं एक बार वो खेलता है दूसरी बार वो अखिर आप सबसे पूतना चालता हूँ किसान की दलिप की मज़दूर की सरकार कब आएगी वो सरकार जब आएगी आप लोगों के सामने दो कोई नूर इकड़े हो गए है जो एक बाबा साथ का दिवाना है तो दूसरा छोटू राम का और इस इंदूस्तान के अंदर जिसने सविदान लिखा बाबा साहब उसके दिवानों के साथ आज भी क्या किया जाता आप लोगों को पता है जब रामनाद कोविन एक तलीप समाज का बेटा राश्टर पती बन्या और उसने वाविदान सभा के अंदर अपने पैर रखे उस विदान सभा को गंजाजल से दोया गया गंजाजल से कि एक दलीप के पैर रखने से वो दुशी तो गई आज भी दलीप भाईयों के साथ इतना अत्याचार होता है भोडी पे नहीं बैठने दिया जाता मुझे तक नहीं रखने दी जाती आज भी दलीप बैठियों को गलत नजर से देखा जाता है बलाचकार तक कर देते हैं रिपोर्ट तक नहीं लिखी जाती है आज वरी सभा के मात्यम से आप सभी को एक बात बता देना चाहता हूँ मैं एक अनुमान का सेमिक इन दलीप भाईों की घोड़ी के आगे लटके जोर पर हम ख़ने होंगे और हम देखें यह उस घोड़ी को कुन लोगी खाँ अब लराई है किसान की मुश्दूर की दलीप की स्वजिती अभी वाशी की मुन वाशी की इस देश के असली राजे तुम हो तुम अपनी ताकत को पहचानो और इन आथों को मजबूत करो एक किसान जब ठेट में जाता है अपने साथ दोई चीजों का इंक्जाम करता है च अब आप सभी को बता देता हूं भाशबा टिकट बाट रही थी अपस में काना फूशी चल रही थी साथ आम तो चाय वारे के नाम से आपका परचार कर रहे थे चाहे को तो केटली में चंदर सेकर डाल ले गया आप सभी को बता देता हूं ये अंतिम लडाई अगर इस लडाई के अंदर आप लोगोंने अपनी ताकत नहीं दिखा ली इस लडाई के अंदर आप लोगोंने अपना जोर नहीं दिखाया जीवन में आप लोगों के लिए आगे कोई योधा और कोई लड़ने वाला नहीं दो में नहीं रहे गा हममान जी कुछ संदर जखरी दोनों एक गरीब परिवार से मजदूर परिवार से किसान परिवार से संगराज्च करके आप लोगों के लिए व लगाई लगर रही हैं आप लोगों के लिए वह एकता कहा हैं अब आप लोगोंने अपड़ी ताकत दिखा रही है और मैं ये चाहता हूँ राजरस्थान के अंदर से 200 सीटों के 200 अनुमान और 200 चंदर से कर निकल के आए और भाई साथ के हाथ मजबूत करें आप सभी साथों ने तरह प्यारी तरह मान सम्मान दिया आप सभी साथों का धन आउड़ाद, रामरां, जाय हिंग, जाय भील, जाय फोटू राम निशनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो निशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निसर दस्ता को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करे, लाइक करे, कमेंट जरूर करे